मेरा नाम सोबिया है और मैं आज आपको mental disorder कोर्स का डेमो देने जा रही हूँ। और आज मैं जिस टॉपिक पर डेमो दूँगी वो आज का कॉमन प्रॉब्लम है। मैं आज आपको mental disorder diseases के बारे में बताऊँगी। mental disorder का मतलब होता है ज़हनी ख़राबी होना। आजकल के इस फास्ट दौर में ये बीमारी बहुत आम हो चुकी है, लेकिन हमारी सोसाइटी या सोसाइटी के जो ज़्यादातर लोग हैं वो मेंटल diseases को ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते, जैसे कि फ़िज़िकली diseases को दी जाती है। फ़िज़िकल जिस्मानी बीमारी में, क्योंकि जिस्मानी बीमारी जो है वो क्योंकि महसूस होती है, वो फ़ील होती है और वो हम <clears throat> इसलिए वो इंसान की पकड़ में भी जो है वो जल्दी आ जाती है। और इंसान फ़िज़िकल diseases के आसार महसूस होने पर फ़ौरन डॉक्टर के पास भागता है, जबकि ज़हनी प्रॉब्लम में ऐसा कुछ नहीं होता। क्योंकि ज़हनी बीमारियाँ महसूस नहीं होती या नज़र नहीं आती तो इंसान हमेशा उसे आखिर तक लाइट ही लेता है। और तब तक हमें mental disorder, जब हमें mental disorder disorder diseases का पता चलता है तब तक बहुत देर हो चुकी होती है और तब तक मरीज़ अपनी बीमारी की लास्ट स्टेज तक पहुंच चुका होता है और फिर नौबत पागल खाने तक पहुंच चुकी होती है, या मरीज़ की जो पर्सनैलिटी है, पर्सनैलिटी के अंदर जो ऐसे मनफी नेगेटिव जो है वो असरात पैदा हो जाते हैं, जो ना सिर्फ उसके लिए बल्कि दूसरों के लिए भी परेशानी का सबब बनते हैं। इसलिए कभी भी किसी किस्म की भी कोई ज़हनी परेशानी को, को कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए। रूटीन लाइफ में इंसान को ऐसी सिचुएशन फेस करनी ही पड़ती है जब कोई बात जो है ज़्यादा ही उसके ज़हन पे असर कर जाती है। कोशिश तो ये की जाए कि इस परेशानी को किसी mental disorder में कन्वर्ट होने से बहुत पहले ही ख़त्म कर दिया जाए और या फिर साइकोलॉजिस्ट के पास जाने से भी गुरेज़ नहीं करना चाहिए। इस कोर्स में मैं आपको ऐसी ही कुछ mental disorder diseases के बारे में बताऊंगी, क्योंकि ज़हनी बीमारियों का हर इंसान को थोड़ा बहुत पता होना बहुत ज़रूरी है।